इसमें एक सो पचासमा अगला साल है उससे पहले अभी तक जो एक रामनीला जिस प्रकार से चलती चलिया रही है उसको और भवे बनाने के लिए क्योंकि पचासमा साल का जो कारेकरम है उसको हम लोग एकदम अलग प्रकार से करना चाहते हैं कि जिसमें लोगों को लगे कि ये रामलीला एक दिहात वाली रामलीला नहीं है ये अद्धिती एक सहर की एक बंबई की रामलीला की तरह हो रही है जिसमें की बहुत से मंचन अलग प्रकार से हो उसके लिए इस बार थोड़ा सा बहाते हुए कि जो इस टार्टिंग है रामलीला की वो हम लोगों ने प्रेम भूसर जी को बुलाया है उनसे आग्रह किया उन्होंने समय दिया वो उस दिन धज़ार वहां की पूजा के बाद क्या तारिक रहेगा कब से सुब्सें क्या रहे है पंद्रा तारिक रहेगी पंद्रा अक्टूबर से 6 बजे से लेके 10 बजे तक वो अपनी राम कथा के माध्यम से संगीत और उसमें जित्ता उनक्या तो कहने की जुरूत नहीं है कि प्रेम भूतर जी किस प्रिकार के वक्ता किस प्रिकार के कथा राम कथा वाचक हैं तो हम लोग जो अच्छा से अच्छा कर सकते हैं उसकी कोसिस करना है और जिससे की अगले साल हम लोगों को उसमें थोड एक टार्गेट पर पहुंच जाएं और भव्यर राम लीला का आयोजन क्या विसेस्ता रहेगी इस बार की विसेस्ता प्रेंगूसों जी है और होली 21 तारिक को जो फूलों की होली फिरी जाएगी उसमें हम अलग टीम का और नाइस किया है वो एक अलग विसेस्ता रिक्रम है बाकी तो राम लीला जैसे होती है वैसे ही होती है